प्रिस्ट में मेरे प्यारे माता पिताओं एवां बायबानू आज हम पासक का चांथा प्रविवार में हम प्रवेश कर रहें और आज का मुख्य शन्दे सुस्माचार में हम पाते हैं कि प्रवी येशु हमारे लिए एक सच्चा जर्वाः है प्रवु काते हैं भाला गड़िया माई हम जिस तरह पिता मुझे जानता है और मैं पिता को जानता हूँ उसी तरह मैं अपने भीडों को जानता हूँ और मेरी भीडे मुझे जानती है मैं भीडों के लिए अपना जीवन अर्पित करता हूँ गड़ेलिया भीडों को चराने ले जाता है वह भीड़ों को न सिर्फ आची चरगाहों में ले जाता है बलकि उनकी जंगली जनवारों तथा हर प्रकार के खात्रे से रक्षा भी करता है यदि कोई जनवर उन पर हमला करता है तो वह उस खात्रे से स्वयम निपडता है कभी-कभी इन जुनडों को चराने की जिमेदारी मेदूरों को भी दी जाती थी खात्रे की स्थिति में ये मेदूर भीडों को आकेला चोड़ कर भाग जाते थे मैदूर को केवन अपनी मैदूर से मतलब होता था वो अपनी जान पर खेलकर भेड़ों की देखवाल नहीं कर सकता प्रवी ये स्वार्थ से मैदूरों की तुलना इसरायल के धर्मिक नेताओं जिन पर इश्वर की प्रजा की देखरेग की जिमिदारी थी से करते हैं जो लोगों की चिंता नहीं करते थे वे अपने ही स्वार्थ और अधंबर की बातों में लागे राते थे ख्रिस्ट में मेरे प्यारे माता पिताओं अबाइबानों आज के तीनों पार्ठ हमें याद दिलाते हैं कि येशु क्रिष्टी हमारा सच्चा चरवाह है वो एक सच्ची चरवाह की तरब हमारी दिख भाग करता है हमें प्रेम करता है और एक मा की तरब हमें संभलता है हमारे गाउं पर बट्टि बांता है तथा परचुर मात्रा में हमें शाति इवन स्रक्षा प्रधान करता है जिस परकार एक गड़े लिया अपनी भट्किवी भेड के लिए विलाब करता है उसके लिए शोक मनाता है उससे धुन कर लाता है उसी प्रकार प्रभु भी अपनी भटकीवी प्रजा इसरायल के लिए शोक मनाता है अपनी प्रजा के दोखों में सभागी होता है क्योंकि प्रभु को भी अपनी प्रजा के दोखों से दोख होता है अगर हम प्राणा विवस्तन में हम देखेंगे तो प्राणा विवस्तन हमें याद दिलाता है कि जब जब इस्राइल जानता की ओपर घोर अतियाचार एवा मुसिबाते होती थी पिता इश्वर उनकी दिंभाव करने के लिए नियाय करता हों राजाओं इवां नभियों को चून कर भीचता था इनके दुवारा प्रभु अपनी प्राजा की सुधि लेता था क्योंकि प्रभु अपनी प्राजा को प्रेम करता है उसे अपनी नजरों की सामने रखता है कि दूर चले गए प्रभु उन्हें धून कर लाता है, खोजगर करनाँ याँग, क्योंकि प्रभु काता है मैं एक्री भीरों को खोजने जाऊंगा, कुहुरे और अधेरे में जहां कहीं वेधितर बितर हो गई है, मैं उन्हें जहां से, मैं वहां से छोड़ा लाऊंगा, प्रभु के इस द्रिस्टी में सब मुलियमान होते हैं सब बराबर होते हैं किसी प्राकार के छोटे बाड़े का कोई बेदभाव की भावना नहीं है प्रभु येशु ने हम पापियों की मुक्ति के लिए ही आपने संपुन जीवन कुर्बान कर दिया एक भले गड़ेरियों की तरफ उसने अपने भीड़ों के लिए अपने प्रांथ निशावक कर दिये क्योंकि प्रभु कहाता है भला गड़ेरिया ममाई हो भला गड़ेरिया अपने भीड़ों के लिए अपना प्रांथ दे देता है यदि सचमुच में प्रभू हमारा भला गड़िया है तो हमारी यह जिमदारी बनती है कि हमें एक भेड के गुनों को अपना जीवन में अपनाना होगा जिस प्रकार गड़िया अपने बीडों की आगे आगे चालता है और उसकी भेडे उसके पीछे पीछे भेडे अपनी माली की आवाज आ जाती है जब वो उसे आवाज देता है तुरंद उसके पास आ जाती है हमें भी प्रभु येशु के पीचे पीचे जालना होगा उसके साथ जुड़े रहना है हर एक परिस्थिति में चाहे सुख हो या दुख हो प्रभु में बाले रहना है हमें अपने आपको पून रूप से प्रभु के लिए खाली करना होगा क्योंकि प्रभु हम पर्दिक जन को अपनी प्रजा की दिख भाल करने के लिए यूद किया है प्यत्रस के पहले पत्र अधियाए पाँज पंसाक्याएं दू अर्तिन में प्रभु घाता है आप लोगों को ईश्वर का जो जून्ट सौंपा गया उसका जर्वाह बने इश्वर की इच्छा के अनुचा उनकी देख भाल करें लाचारी से नहीं बल्कि खुशी से घिनोने लाख के लिए नहीं बल्कि सिवाभाव से आपने सौंपे हुए लोगों पर अधिकार जाता कर नहीं बल्कि जून के लिए आदर्स बन कर आज हमारे सामने हमारे लिए बहुत सारे आदर्स लोग हैं जैसे हमारे माता-पिता, भाय-वहन, शिख्षक-शिक्षिकाएं एबं हनेक संद जन इसे हमें सेखना है, इनके गुझत को हमें अपनाना है जिस परकर एक पती अपनी पतनी के प्रती अपनी जीमिदारी लिबाता है और पतनी अपने पती के प्रती शिक्षक, सिक्षिकाएं, बिध्यात्यों के उजवर भर्ष्यों को जीमिदारी प्रुभग सवागते है उसी परकर हम क्रिष्टियों की भी यह जिम्यदरी बनती है कि हमें भी कलिशिया की उत्थान के लिए काम करना है कंधे से कंधे मिला कर आगे बाढ़ना है दुसरों के लिए सुसमाचार बाढ़ना है कुछ दिन पहले ही हमें प्रभु येशु क्रिष्ट के पुरुथन का दिभार मनाया है प्रभु का कुणूस बलिदान इससे बढ़कर कोई बलिदान नहीं है प्रभु येशु ने हमारे पापों के लिए सुननी पर जड़कर वो हमारा मुक्तितादा बन गया प्रभु येशु पर विश्वास काता है उसका उद्धार होता है और उससे अनत जीवन राप्त होता है ऐसे येशु की पुजा अराधना, स्तुति एबं वांदना करना हमारे लिए कितना सोभाग्य की बात है दुसरे बात में हम सुनते हैं कि पेतरुस ने एक लागड़े व्यक्ति का उपकार किया और वह भला चंगा हो गया लेकिन जानता कि शासकों और नेतां को ये नहीं सोहाया पेतरुस आज योहन से पुश्टाज करते होए काते हैं कि यह किस परकार भला चंगा हो गया तब पेतरुस वहीतरा आत्मा से परिपुन होकर काता है कि जिसे आप लोगों ने कुछ पर चाहा दिया उसने उन्हें चंगा किया है यह वही पत्थर है जिससे आप करिगारों ने निकाल दिया था जो कुने का पत्थर बन गया है क्रिस्मे मेरे प्यारे माता पिताओं मैं बाइनो आज समाज में भी यही माहुल है जो व्यक्ति गरिब, बेसहारा, कमजोर और बतसूरत है उसके उपर तरतर के इलजाम लाए जाते हैं उसे नीचे देखाया जाता है, उन पर जुम धाया जाता है अज हम भी उन्ही लोगों का स्वागत करते हैं, जिन से हमें कुछ पाने की आशक होती है हम उन्ही को प्यार करते हैं जिनको हम चाहते हैं जिन से प्यार पाने की आशा करते हैं प्रभु का प्रेम संसारी प्रेम से पारे हैं जो प्रभु की शरन में जाता है वो प्रभु में हो जाता है मेरा यह बिश्वास है कि प्रभी येसु ही हम सभूं का उधार कर सकता है क्रिस में मेरे ब्यारे माता किताओं इवां भाई भालो आज के इस परिवेश में हमें मसी को धोना होगा उससे जानना होगा फिल्पियों के नाम सन पोरुष के पत्र आधियाए तीन पंसाख्याए आख और नो में हम पाड़ते हैं मैं प्रभू इसा मसी को जानना सरोशेस्ट लाव मानता हूँ और ग्यान की तोना में हर वस्दू को हानी समझता हूँ उनहीं के लिए मैंने सब कुछ छोर दिया है और उससे कोड़ा समझता हूँ जिससे मैं मसी को प्राप करूँ और उनके साथ कुन रुप से एक हो जाओ भेडों का भेडों के प्रती प्रेम उनके पिता के प्रती प्रेम से उपस्ता है उसी प्रेम से प्रेना पाकर वे अपने भीडों की दिख भाल करते हैं किसी मनुश्य के एपने प्राणों से बढ़कर कोई चीज नहीं है कि येशु अपने जीवन को भी भीडों की शिवा में अर्पित कर देते हैं अपने प्रेम के प्रकास्टा को दरस्ताते हुए वेकाते हैं इससे बड़ा प्रेम किसी का नहीं कि कोई अपने मित्रों के लिए अपने प्रान अर्पित करते। कुछ पर अपने प्रानों को अर्पित कर येशु ने अपने वजनों को सत्यता प्रदान की। येशु अपने जरवाहे के आदस प्रेम, सीवा एवं आतम त्याग के कार्या से नहीं ना सिर्द चुनेवे लोगों को बलकि संपुन मानोजाती को स्वर्दिक पिता की प्रकार प्रभुम्रुश्य का बहुत पकल्पनिय दिश्य प्रस्तुत करते हैं, जब सारी मानोजाती का एक ही जरवाहा होगा, तथा मानोजाती विविन वन्नों एबाँ विवचर धारों में बटी हुवी ना होकर एक ही जरवाहे की भेड़े बन जाएगी। इसलिए आये हम पहित्र आत्मा से प्राधना करें, कि इश्वर की आत्मा हम सभूं का मात दर्शन करें और एक आच्छा गड़ेलिया बनने के लिए हमें प्रेरित करें, ताकि हम प्रभुकी प्रजा की दिखभाग कर सकें, आताता इस जीवन जीवित येसु को दुसरों को देने योगे बहुत सकी